हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम कहानी के माध्यम से हिंदी पढ़ने का अभ्यास करेंगे। कहानी का शीर्षक है मूर्ख चोर। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेक श्योर do subscribe, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे एजुकेशनल कंटेंट लाते रहते हैं। एक बार की बात है, राजा अकबर के राज्य में एक अमीर व्यापारी को लूट लिया गया था। दुखी व्यापारी ने अकबर के दरबार में जाकर मदद मांगी। व्यापारी ने चोर को पकड़ने के लिए मदद मांगी। अकबर ने बीरबल को चोर को खोजने में व्यापारी की मदद करने के लिए कहा। व्यापारी ने बीरबल को बताया कि उसे अपने एक नौकर पर शक है। व्यापारी से संकेत मिलने पर बीरबल ने सभी नौकरों को एक साथ बुलाया और उन्हें एक सीधी रेखा में खड़े होने के लिए कहा। बीरबल ने लूट के बारे में पूछे जाने पर सभी ने उम्मीद के मुताबिक ऐसा करने से इनकार किया। फिर बीरबल ने उनमें से प्रत्येक को समान लंबाई की एक छड़ी सौंपी। तीतर बीतर करते हुए बीरबल ने कहा, कल तक लुटेरे की छड़ी दो इंच बढ़ जाएगी। अगले दिन जब बीरबल ने सभी को बुलाया और उनकी लाठी का निरीक्षण किया तो एक नौकर की छड़ी दो इंच छोटी थी। व्यापारी द्वारा असली चोर को खोजने के रहस्य के बारे में पूछे जाने पर बीरबल ने कहा, यह सरल था। चोर ने अपनी छड़ी को दो इंच काट दिया था। इस डर से कि यह आकार में बढ़ जाएगा। इस प्रकार चोर पकड़ा गया और सभी ने बीरबल की प्रशंसा की।